Hello dear student, welcome to ATP Star, the super learning platform. I am Priya Gautam, your physics faculty. और देखो बार बार बच्चे बोल रहे थे मैम इस स्टेट का एनालिसिस कर दो, इस स्टेट का एनालिसिस कर दो, तो हमने एक सीरीज का यहाँ पर स्टार्ट कर दिया, एक सीरीज स्टार्ट कर दी है जिसमें हम पीवाईक्यूज और एनालिसिस भी हम पूरी तरीके से उसमें करेंगे, ठीक है। तो अभी यहाँ पर मैं लेके आई हूँ आपको Rajasthan NTSE का स्टेज वन का जो पेपर है उसका टू थाउजेंड ट्वेंटी ट्वेंटी वन के पीवाईक्यूज और उसका एनालिसिस, ठीक है। तो स्टार्ट करते हैं पहले एनालिसिस से, ठीक है। तो देखो राजस्थान का जो ntse है उसमें जो क्वेश्चन है वो कौन कौन से चैप्टर से यहाँ पर आए, तो मैंने two thousand twenty one, twenty twenty one, nineteen twenty और एटीन नाइनटीन का यहाँ पर एनालिसिस किया है। तो देखो मोशन की बात करें तो इक्वली टू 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 तीनों ईयर में आए, इक्वली दो ट्वेंटी ट्वेंटी वन में, टू नाइनटीन ट्वेंटी में और टू ही एटीन नाइनटीन में। तो टोटल कितने क्वेश्चन हो जाते हैं हमारे, अगर तीनों को सम कर देंगे तो सिक्स क्वेश्चन हमारे यहाँ पर किस में से हो जाते हैं, मोशन में से। फोर्स एंड एनएलएम की बात करें तो एटीन नाइनटीन में ही बस क्वेश्चन नहीं पूछा गया, बाकी टू क्वेश्चन ट्वेंटी ट्वेंटी वन में, टू क्वेश्चन नाइनटीन ट्वेंटी में पूछे गए, तो टोटल फोर क्वेश्चन यहाँ पर दोनों ईयर्स में हो जाते हैं। ग्रेविटेशन की बात करें तो देखो तीनों ईयर्स में कंटिन्यूअसली क्वेश्चन पूछे गए हैं, मतलब ग्रेविटेशन में से एक न एक क्वेश्चन तो आपको मिल ही जाएगा, ऐसा भी हो सकता है कि एक से ज्यादा भी मिल जाए, ठीक है। तो यहाँ पर five question, two two thousand twenty twenty, two thousand twenty nineteen twenty में से टू और टू थाउजेंड एटीन नाइनटीन में से वन, तो फाइव क्वेश्चन का वेटेज यहाँ पर ग्रेविटेशन का हो जाता है, ठीक है। इसके बाद वर्क पावर एनर्जी की बात करें तो देखो बहुत ज़्यादा क्वेश्चंस हैं, क्योंकि यहाँ पर तीन क्वेश्चन तो नाइन एटीन नाइनटीन में आए हैं, दो क्वेश्चन यहाँ पर नाइनटीन ट्वेंटी में से आए हैं और दो क्वेश्चन यहाँ पर ट्वेंटी ट्वेंटी वन में से आए हैं, यानी कि पूछा तो गया है, इवन एक से ज़्यादा ही क्वेश्चन पूछे गए हैं, ठीक है। तो यहाँ पर सेवन क्वेश्चन का जो सम है वो वहाँ पर वर्क पावर एनर्जी के लिए हो जाता है। उसके बात करें साउंड की, तो साउंड में से एवरी ईयर क्वेश्चन पूछा जा रहा है, एवरी ईयर साउंड में से क्वेश्चन पूछा जा रहा है, तो इसको भी स्किप नहीं करना है, स्किप कुछ भी नहीं करना है, बट इसको बहुत अच्छे से ध्यान से पढ़ना है क्योंकि छोटा सा चैप्टर है, इजी चैप्टर है, ठीक है। तो साउंड में वन ट्वेंटी ट्वेंटी वन में एक क्वेश्चन, दो दो क्वेश्चन यहाँ पर नाइनटीन ट्वेंटी में, एटीन नाइनटीन में वन क्वेश्चन, तो फोर क्वेश्चन यहाँ पर किस में से हो जाते हैं, साउंड में से हो जाते हैं, ठीक है। electricity की बात करें तो एक क्वेश्चन नाइनटीन ट्वेंटी में, लास्ट ईयर जो ट्वेंटी ट्वेंटी वन वाला एग्जाम है कोई क्वेश्चन नहीं पूछा गया, टू क्वेश्चन एटीन नाइनटीन में और थ्री क्वेश्चन यहाँ पर तीनों को मिलाकर हो जाते हैं। इसके बाद मैग्नेटिक इफेक्ट ऑफ करंट में से भी क्वेश्चन पूछे गए एटीन नाइनटीन और नाइनटीन ट्वेंटी में, तो दो क्वेश्चन यहाँ पर मैग्नेटिक इफेक्ट ऑफ करंट के हो जाते हैं। इसके बाद बात करें लाइट की, तो लाइट में से देखो चार क्वेश्चन पूछे गए हैं ट्वेंटी ट्वेंटी वन वाले चैप्टर में से, यानी कि बहुत इंपॉर्टेंट चैप्टर हो जाता है। लाइट वैसे फेवरेट है ntse का, आप किसी भी स्टेट को ले लीजिए, ठीक है। ईयर नाइनटीन ट्वेंटी में से दो क्वेश्चन और एटीन नाइनटीन में से थ्री क्वेश्चन, यानी कि आप देखो कि सबसे ज्यादा जो क्वेश्चन पूछे गए हैं नाइन क्वेश्चन थ्री ईयर्स में मिलाकर वो लाइट में से आए हैं, ठीक है। तो ये आपका तीनों ईयर का एनालिसिस है, तो आप पहले इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए ताकि आपको आगे इसको सही रहेगा, इसको बार बार देखने के लिए आपको स्क्रीनशॉट ले लीजिए, तो आपके प्रिपरेशन में ये हेल्पफुल रहेगा।
ठीक है, डन। अब इसके बाद हम P Y, P Y Qs start कर रहे हैं 2021 के, ठीक है। अ, तो देखेंगे आप कैसे क्वेश्चंस Rajasthan NTSE में पूछे जाते हैं, वो हम यहाँ पर देखेंगे। तो पी वाई क्यूज स्टार्ट करते हैं, ठीक है। फर्स्ट क्वेश्चन देखो, group of vectors, group of vectors, group of vector quantities are, आपको बताना है कि इनमें से कौन सा ग्रुप में सारे क्वांटिटीज वेक्टर है। जो सबसे पहले पहला ऑप्शन देखते हैं, डिस्प्लेसमेंट वेक्टर है, वेलोसिटी वेक्टर है, बट टाइम नहीं है। टाइम के लिए हम वेक्टर स्केलर कुछ नहीं बताते हैं, ठीक है। एरिया यहाँ पर देखोगे, सेकंड ऑप्शन में एरिया यहाँ पर देखोगे तो एरिया वेक्टर है, डेंसिटी वेक्टर है, मास इंटू वॉल्यूम नहीं, डेंसिटी भी वेक्टर नहीं है, इसके बाद मास भी वेक्टर नहीं है, तो ये वाला भी ऑप्शन आपका नहीं आएगा, ठीक है। मास के लिए अपन डायरेक्शन का कोई यूज नहीं करते, इसलिए मास भी वेक्टर क्वांटिटी नहीं है, ठीक है। स्पीड यहाँ पर स्केलर क्वांटिटी हो जाती है, इसलिए थर्ड ऑप्शन तो पहले ही गलत, वो, गलत हो जाता है, ठीक है। इसके बाद फोर्थ ऑप्शन में देखते हैं तो वेलोसिटी वेक्टर क्वांटिटी है, एक्सेलरेशन भी वेक्टर क्वांटिटी है एंड फोर्स भी वेक्टर क्वांटिटी है। तो क्या फोर्थ, फोर्थ ऑप्शन यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा? बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। तो देखो कितना इजी क्वेश्चन पूछा गया है। देखो क्वेश्चंस यहाँ पर टाइम बेस्ड क्यों होते हैं, क्योंकि आपके पास करने के लिए बहुत सारे क्वेश्चन है, तो टाइम आपको यहाँ पर देखना पड़ेगा कि टाइम आप एक क्वेश्चन में जो कर रहे हैं तो वो टाइम कम लगाएं, ठीक है। इसका मतलब ये नहीं कि क्वेश्चन आप गलत कर दे, जल्दी जल्दी में सिली मिस्टेक्स कर दे, ऐसा बिल्कुल नहीं करना है, ठीक है। टाइम कम लगाना है बट प्रॉपर उसको एक्यूरेसी के साथ करना है, ठीक है। एक्यूरेसी जरूरी है, उसके बाद टाइम जरूरी है, ठीक है। तो एक्यूरेसी का आपको यहाँ पर ध्यान रखना है, ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन पे मैं चलूं तो ये इसका फोर्थ ऑप्शन करेक्ट हो गया, ठीक है। Next question, the velocity of the velocity time graph of an object with uniform velocity। आपको ध्यान देना यूनिफॉर्म वेलोसिटी। यूनिफॉर्म वेलोसिटी का क्या मतलब हो गया कि टाइम के साथ वेलोसिटी कांस्टेंट है। टाइम के साथ जो वेलोसिटी है, टाइम के साथ जो वेलोसिटी है वो क्या है, कांस्टेंट है। तो टाइम ऐसा कौन सा ग्राफ है, ऐसा ऐसा यहाँ पर जो फोर, फोर ऑप्शंस दिए हुए हैं उसमें कौन सा ग्राफ है जिसमें टाइम के साथ वेलोसिटी कांस्टेंट दी हुई है, वो देखेंगे। वेलोसिटी टाइम का ग्राफ दिया हुआ है यहाँ पर एक्स एक्सिस के अलोंग, तो ये तो नहीं होगी क्योंकि यहाँ पर तो वेलोसिटी टाइम के साथ जीरो ही हो गई। यहाँ पर देखो कि यहाँ पर इक्वल टाइम पर वेलोसिटी बढ़ती जा रही है, वेलोसिटी बढ़ रही है, वेलोसिटी बढ़ रही है, मतलब ये वाला ऑप्शन भी गलत हो जाएगा। यहाँ पर वेलोसिटी टाइम के साथ बढ़ रही है, ठीक है, तो ये भी ऑप्शन गलत हो जाएगा। यहाँ पर देखो वेलोसिटी टाइम के साथ कांस्टेंट है, यानी कि आप टाइम बढ़ाते जाओगे बढ़ाते जाओगे बढ़ाते जाओगे पर वेलोसिटी कांस्टेंट रहेगी। तो क्या फोर्थ ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा? बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पर फिर हमारा से क्या करेक्ट हो जाएगा, फोर्थ ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं।
If force, momentum and displacement are represented by A, B, C, ठीक है, रिस्पेक्टिवली, then आपको बताना है A C by B will be represent, ठीक है। आपको ए बी सी क्या क्या दिए हुए हैं, फोर्स, मोमेंटम और डिस्प्लेसमेंट, ठीक है। तो ये जो ए सी बाय बी है उसमें रख के देख लेते हैं। तो ए क्या है हमारे पास, फोर्स, ए क्या है हमारे पास, फोर्स, ठीक है। सी क्या है हमारे पास, डिस्प्लेसमेंट, इसको रख देते हैं डिस्प्लेसमेंट, ठीक है। और बी क्या है हमारे पास, मोमेंटम, ठीक है। तो इसको क्या रख देंगे हम, मोमेंटम, ठीक है। मोमेंटम को पी से डिनोट करते हैं। फोर्स क्या होता है न्यूटन के सेकंड लॉ से, एम मास इनटू एक्सेलरेशन, तो इसको क्या लिख देंगे हम, इसको क्या लिख देंगे, एम इंटू ए, ठीक है। इंटू यहां पर क्या हो गया, डिस्प्लेसमेंट, डिवाइडेड बाय मोमेंटम को क्या लिख सकते हैं, mass into velocity, M into V. तो यहां पर मास से मास तो कट हो जाएगा, ठीक है। उसके बाद देखो एक्सेलरेशन को आप यहां पर लिख दो क्या, velocity upon time, velocity upon time into यहां पर वेलोसिटी तो है ही नीचे, ठीक है। इस वेलोसिटी को आप लिख दो displacement upon time, displacement upon time लिखोगे तो टाइम ऊपर चला जाएगा, ठीक है। और एक डिस्प्लेसमेंट यहाँ पर है, ठीक है। तो टाइम से टाइम कट गया, डिस्प्लेसमेंट से डिस्प्लेसमेंट, हमारे पास सिर्फ क्या बच गया, वेलोसिटी, ठीक है। तो यहाँ पर हमारे पास क्या बच गया, वेलोसिटी। तो ये क्या रिप्रेजेंट करेगा, ये जो टर्म है एसी बाय बी क्या रिप्रेजेंट करेगा, वेलोसिटी। तो थर्ड ऑप्शन हमारा यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा। कौन सा ऑप्शन हमारा करेक्ट हो जाएगा, थर्ड ऑप्शन हमारा यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। बिल्कुल समझ में आ रहा है, ठीक है। नेक्स्ट देखो, the mass of person on earth, a mass of a person on a earth surface is 60 KG. जो अर्थ की सरफेस है उस पर किसी पर्सन का जो मास है वो 60 केजी है। Then his mass on moon will be, आपको बताना है कि मून पर उसका मास कितना होगा। तो देखो भाई, मास तो आप मून पे चले जाओ चाहे अर्थ पे हो, मास सब जगह आपका सेम रहेगा। आपका क्या चेंज होता है, वेट चेंज होता है, क्योंकि ग्रेविटी हर जगह सेम नहीं होती है। जो ग्रेविटी अर्थ पे है उतनी ग्रेविटी मून पे नहीं होती है। अर्थ पर ग्रेविटी जी होती है, जबकि मून पे जो ग्रेविटी है वो जी बाई सिक्स होती है। तो वेट हमारा बदल जाता है, वेट सेम नहीं रहता। बट मास हर जगह क्या रहता है, मास कहीं भी चले जाओ आप, किसी भी यूनिवर्स में, यूनिवर्स के किसी भी कोने में चले जाओ, आपका मास क्या रहेगा, ऑलवेज सेम रहेगा। बट वेट क्या होता है, वेट होता है mass into gravity, gravitational acceleration M G. तो जी की वैल्यू वेरी करती है, जी की वैल्यू वेरी करती है, अलग अलग प्लेनेट पे जी की वैल्यू अलग अलग होगी, तो ऑब्वियसली वेट आपका सब जगह सेम नहीं रहे, नहीं रहेगा, बट मास आपका सब जगह सेम रहेगा, ठीक है। तो कौन सा ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, 60 केजी मास ही रहेगा मून पर भी, तो आपका फर्स्ट ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। कौन सा ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, फर्स्ट ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, ठीक है।
बहुत इजी क्वेश्चन था, ठीक है। नेक्स्ट देखो, on a helvelled the distance between two masses the gravitational force between them. अगर किसी uh, दो मासेस के बीच का डिस्टेंस हाफ कर दिया जाए तो अब उनके बीच में जो अट्रैक्शन फोर्स लगेगा वो बताना है। तो हमें पता है दो मासेस के बीच में जो अट्रैक्शन फोर्स है वो कितना होता है, F is equal to G M one M two divided by R square, ठीक है। तो इसको क्या मैं एफ वन लिख दूं? बिल्कुल। तो यहाँ पर क्या फोर्स डिस्टेंस के स्क्वायर के इनवर्सली प्रोपोर्शनल है, फोर्स डिस्टेंस के स्क्वायर के इनवर्सली प्रोपोर्शनल है, बिल्कुल। जी तो यूनिवर्सल कांस्टेंट है, हर जगह सेम रहेगा। मास एम वन और एम टू तो वही है, सिर्फ उनके बीच का डिस्टेंस का आधा कर दिया है। तो यहाँ पर इस फर्स्ट वाले केस में एफ वन और दूसरे जब उसका डिस्टेंस आधा कर दिया उस केस में force F two is equal to R two का square divided by R one का स्क्वायर, ठीक है। अब दूसरे केस में आपने आधा कर दिया डिस्टेंस उनके बीच का, तो क्या मैं R two is equal to R one by two लिख सकती हूँ? बिल्कुल लिख सकती हूँ। तो देखो यहाँ पर R two is equal to R one by two का स्क्वायर कितना हो जाएगा, R one by four, R one by four, तो R one square by four, और नीचे कितना है आर वन स्क्वायर, तो आर वन स्क्वायर से आर वन स्क्वायर कट हो गया। अब आपके पास क्या बचा, F one by F two is equal to one by four. तो यहां से एफ टू कितना हो जाएगा, एफ टू हो जाएगा four times of F one, four times of F one. तो आपका आंसर क्या आ जाएगा, फोर टाइम्स, कितना हो जाएगा पहले वाले फोर्स का फोर टाइम्स हो जाएगा, ठीक है। तो थर्ड ऑप्शन आपका यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। तो थर्ड ऑप्शन आपका करेक्ट हो जाएगा, इजी क्वेश्चन था, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, if the speed of wave is 250 metre per second, किसी वेव की जो स्पीड है वो कितनी दी हुई है, टू, 250 मीटर पर सेकेंड, ठीक है, लिख लिया हमने। उसके बाद and its wavelength is 50 centimetre, यानी कि लैम्डा दिया हुआ है 50 सेंटीमीटर, ठीक है। Then the frequency will be, frequency बतानी है आपको, क्या बतानी है, फ्रीक्वेंसी बतानी है, ठीक है। तो देखो यहाँ पर आपको फ्रीक्वेंसी तो बतानी है, लेकिन आप यहाँ पर एक चीज देखो कि जो वेवलेंथ है वो सेंटीमीटर में दिया हुआ है और जो आपका स्पीड है, स्पीड ऑफ वेव है वो मीटर पर सेकंड में दिया हुआ है। तो आपको सबसे पहले इनकी यूनिट्स जो है आपको ऐसा ही बनाना पड़ेगा सबको। तो ये तो ऐसा ही में है, अगर आप 50 सेंटीमीटर को मीटर में चेंज करोगे तो कितना हो जाएगा, 50 into ten to power minus two metre. सारी यूनिट सेम होनी चाहिए, ठीक है। तो फ्रीक्वेंसी अपनी किस में आ जाएगी, हर्ट्स में आ जाएगी, ठीक है। तो यहाँ पर आप देखो जो v होता है वो क्या होता है, एन लैम्डा, यानी कि velocity is equal to frequency into wavelength. तो यहाँ से अपन को फ्रीक्वेंसी निकालनी है, तो फ्रीक्वेंसी इज इक्वल टू कितनी हो जाएगी, v by lambda. तो 250 divided by lambda कितना, 50 into tens to power minus two, ठीक है। तो यहाँ पर कितना आ जाएगा 5, और ये ten, tens to, tens to power minus two ऊपर जाके tens to power plus two बन जाएगी, तो कितना आ जाएगा ये 500 हर्ट्ज, कितना आ जाएगा ये 500 हर्ट्ज, ठीक है। कौन सा ऑप्शन करेक्ट हो गया हमारा, सेकंड ऑप्शन करेक्ट हो गया, ठीक है। बिल्कुल समझ में आ रहा है आपको, very good, second option correct हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। An object of mass 10 gram is moving with the acceleration of 10 meter per second square, force acting on the object will be. तो हमें पता है किसी भी ऑब्जेक्ट पर अगर हमें एक्सटर्नल फोर्स निकालना है तो क्या हो जाता है, मास इनटू एक्सेलरेशन, ठीक है। अब यहाँ पर आपको मास ग्राम में दिया हुआ है, अब फिर से आपको सीजीएस को किसमें कन्वर्ट करना पड़ेगा, एसआई में। तो आप अगर ग्राम को किलोग्राम में चेंज करेंगे तो ग्राम को किलोग्राम में चेंज करेंगे तो टेन बाई थाउजेंड से इसको डिवाइड कर देंगे, ठीक है। तो ये किसमें चेंज हो जाएगा, अ, किलोग्राम में। इनटू एक्सेलरेशन कितना दिया हुआ है, 10 मीटर पर सेकेंड, ठीक है। तो यहाँ पर ये कट गए टू जीरोस, और यहाँ पर ये कितना हो गया one by ten, one by ten को क्या लिख सकते हैं, पॉइंट वन न्यूटन, ठीक है। तो आपका आंसर कितना आ जाएगा, पॉइंट वन न्यूटन, जो कि है सेकंड ऑप्शन, ठीक है। तो कौन सा ऑप्शन करेक्ट हो गया हमारा यहाँ पर, सेकंड ऑप्शन करेक्ट हो गया, ठीक है। Next question, moving on, next question, lens formula आपको बताना है। लेंस formula लेंस formula हमें बिल्कुल पता है, दो फॉर्मूले होते हैं हमारे पास, एक तो मिरर formula होता है और एक कौन सा formula होता है, लेंस formula. तो मिरर formula आपको बत-, बता देती हूँ मैं यहाँ पर साथ के साथ। मिरर formula जो होता है वो होता है one by U plus one by V is equal to one by F. यहाँ पर एफ क्या है, फोकल लेंथ, वी क्या है, पोल की इमेज से डिस्टेंस, you क्या है, पोल की ऑब्जेक्ट से डिस्टेंस, ठीक है। ये तो मिरर के लिए यूज होता है। अब आपको बताना है लेंस formula. तो आपको लेंस formula क्या होता है, लेंस formula हम यहाँ पर देख लेते हैं। One by V minus one by U is equal to one by F. यहाँ पर भी सारी चीजें वही हैं, वी है पोल से इमेज का डिस्टेंस, you है पोल से ऑब्जेक्ट का डिस्टेंस और एफ है फोकल लेंथ। तो ये वाला ऑप्शन जो भी है हमारा वो करेक्ट हो जाएगा। तो one by V minus one by U is equal to one by F, third option हमारा यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा। कौन सा ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, थर्ड ऑप्शन हमारा यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा, करेक्ट, करेक्ट हो जाएगा। Now moving on next question, focal length of a lens is 50 centimetre, यानी कि किसी लेंस का जो फोकल लेंथ है वो दिया हुआ है आपको 50 सेंटीमीटर, ठीक है। In dioptre power of lens will be, आपको पावर ऑफ लेंस बतानी है किसमें, डायोप्टर में, ठीक है। अब हमारी जो पावर है वो in a diopter, in a dioptre होती है one by F. One by F कब होती है, जब एफ मीटर में हो, जब एफ मीटर में हो। और अगर, और अगर हमारे पास जो फोकल लेंथ है वो सेंटीमीटर में दी हुई है तब ये कितनी हो जाती है, हंड्रेड बाय एफ और एफ इन सेंटीमीटर। इसको आप ऐसे भी निकाल सकते हो कि मीटर में मीटर को सेंटीमीटर में बदलने के लिए आप tens to power minus two से मल्टीप्लाई करोगे, tens to power minus two ऊपर जाके क्या बन जाएगा, हंड्रेड, तो hundred by F in centimetre, in centimetre, ठीक है, बिल्कुल समझ में आ गया। तो यहाँ पर हम, हमारे, हमारे पास जो वैल्यू है वो फिफ्टी सेंटीमीटर दी हुई है, तो हम ये वाला यूज करेंगे, हंड्रेड डिवाइडेड बाय फिफ्टी, ठीक है, डायोप्टर। तो ये कितना हो गया, टू डायोप्टर, तो टू आंसर हमारा सही हो जाएगा, ठीक है। कौन सा ऑप्शन, सेकंड ऑप्शन हमारा यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा। कौन सा ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा हमारे यहाँ पर, सेकंड ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। कितना ईजी है, टाइम भी बिल्कुल कंज्यूम नहीं हो रहा है, फटाफट फटाफट आप आंसर दे सकते हैं। Now next question, correct relation between the radius of curvature, radius of curvature R and the focal length F। हमें साफ-साफ पता है कि जो रेडियस ऑफ कर्वेचर होती है आर, वो क्या होती है, ट्वाइस ऑफ फोकल लेंथ। क्या होती है, ट्वाइस ऑफ फोकल लेंथ, ठीक है। कौन सा ऑप्शन है देखते हैं, ठीक है। तो R is equal to two F, third option हमारा यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा। कौन सा ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, थर्ड ऑप्शन हमारा यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा। Now next, Uh, refraction from denser to rarer medium, uh, for a light ray, the value of angle of refraction at the condition of critical angle। देखो यहाँ पे बोल रहे हैं कि जो रिफ्रैक्शन हो रहा है वो डेंसर टू रेरर हो रहा है, यानी कि जो रे है वो डेंसर मीडियम से रेरर मीडियम में जा रही है। तो पहले तो कंडीशन बना लो, ठीक है। डायग्राम फिजिक्स में देखो, फिजिक्स में क्वेश्चन जो बोल रहा है अगर वो आपने डायग्राम बना लिया ना तो पूरी पिक्चर क्लियर हो जाती है, ठीक है। तो ये हमारा है डेंसर मीडियम, ठीक है, और ये है हमारा रेरर मीडियम। अब हमारे पास ये नॉर्मल बना लो सबसे पहले, ठीक है। अब बोल रहे हैं कि अगर ये वाला एंगल क्रिटिकल एंगल है तो आपको एंगल ऑफ रिफ्रैक्शन बताना है। हमें साफ-साफ ये पता है, हमें बिल्कुल ये पता है कि अगर ये वाला एंगल, ये अगर यहाँ से डेंसर से इंसिडेंट होती है किस एंगल पे, क्रिटिकल एंगल पे, तो जो रिफ्रैक्ट, जो, जो रिफ्रैक्शन जो रे होगी, जो रिफ्रैक्टेड रे होगी, जो रिफ्रैक्टेड रे होगी वो नॉर्मल से 90 डिग्री का एंगल बनाएगी। वो नॉर्मल से कितने डिग्री का एंगल बनाएगी, 90 डिग्री का। और अगर हमने, अ, इसको आईसी जो क्रिटिकल एंगल है इसको और ज्यादा बढ़ा दिया तो ये वापस इसी के अंदर मीडियम के अंदर वापस रिफ्लेक्ट हो जाएगी, यानी टीआईआर हो जाएगा, टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन हो जाएगा। अगर हमने क्रिटिकल एंगल से और बढ़ा दिया एंगल, इंसिडेंट एंगल को क्रिटिकल एंगल से और ज्यादा बढ़ा दिया तो ये 90 डिग्री से भी ऐसे अंदर हो जाएगी, ठीक है, 90 डिग्री से भी अंदर हो जाएगी, मतलब इसी मीडियम में गई और इसी मीडियम में वापस आ गई, मतलब टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन हो जाएगा, टीआईआर की कंडीशन हो जाएगी, ठीक है। लेकिन अभी सिर्फ अपन को क्रिटिकल एंगल वाली कंडीशन देखनी है, तो क्रिटिकल एंगल वाली कंडीशन में जो रिफ्रैक्शन, जो रिफ्रैक्शन एंगल है वो कितना हो जाता है, 90 डिग्री।
तो आपको ऑप्शन में देखना है 90 डिग्री। फोर्थ ऑप्शन हमारा यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा। कौन सा ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा हमारे यहाँ पर? फोर्थ ऑप्शन, ठीक है, वेरी गुड। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, the resistance of a bulb marked 220 volt और 10 वोल्ट, ठीक है। अ, एक बल्ब है जिसपे लिखा हुआ है कि 220 वोल्ट, इतने वोल्ट का तो पोटेंशियल डिफरेंस और पावर कितना है, 10 वोल्ट का बल्ब है, ठीक है। ठीक है, आपको क्या फाइंड करना है? रेजिस्टेंस फाइंड करना है, ठीक है। तो पावर का जो formula होता है वो वैसे तो बहुत सारे फॉर्मूले होते हैं, जैसे कि वी आई या फिर वी स्क्वायर बाई are. कैसे निकाला? क्योंकि V is equal to I R होता है, ठीक है। तो यहाँ से आई की वैल्यू क्या लिख दो, we by are, या फिर यहाँ पर, अ, वी को तो वैसे आई को रहने दो, वी की वैल्यू I R लिखो, तो क्या हो जाएगा, आई स्क्वायर are. इन तीनों फॉर्मूले में से आपको अप्लाई कौन सा करना है, ये बात किस पे डिपेंड करती है? ये बात इस बात पर डिपेंड करती है कि आपको क्वेश्चन में क्या-क्या पैरामीटर्स दिए गए हैं, ठीक है। तो क्वेश्चन में क्या दिया हुआ है उसके अकॉर्डिंग हम formula चूज करेंगे कि कौन सा लगेगा, ठीक है। तो देखो यहाँ पर हमारे पास, अ, वी है और पी है, तो हमें रेजिस्टेंस फाइंड करना है, तो वी स्क्वायर बाई are वाला formula काम में आ जाएगा, P is equal to V square by R, ठीक है। तो यहाँ पर पी कितना दिया हुआ है, 10 watt is equal to V की वैल्यू 220, तो 220 का स्क्वायर है, ठीक है। और आर हमको फाइंड करना है, तो आर की वैल्यू कितनी हो जाएगी, क्रॉस मल्टीप्लाई करके आर को इधर ले जाते हैं, 10 को इधर ले आते हैं, R is equal to 220 into 220 is equal to, sorry, divided by 10। तो यहाँ पर ये कुछ आ जाएगा, ये इससे मल्टीप्लाई होता है, 22 से 22 को मल्टीप्लाई करोगे तो 484 आता है, 484 और एक जीरो यहाँ पर हमारे पास है, तो ठीक है। ये हमने क्या निकाला है, रेजिस्टेंस, और रेजिस्टेंस को किसमें लिखते हैं, यूनिट ओम में, ठीक है, किसमें लिखते हैं, ओम में। तो 484 ओम, सेकंड ऑप्शन हमारा यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा। कौन सा ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, सेकंड ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। Now moving on next question, ठीक है, moving on next question, a person of mass 10 KG, एक, अ, पर्सन है जिसका मास है 10 KG, reaches a height of 5 metres in a 10 second. 10 second में कितनी हाइट चढ़ जाता है, 5 मीटर हाइट चढ़ जाता है, ठीक है। तो वापस मैंने बोला कि जो जो क्वेश्चन कह रहा है उसकी पिक्चर बनाते जाओ, ठीक है। 5 मीटर ये चढ़ गया, कितनी डिस्टेंस है ये, 5 मीटर, ठीक है। अब देखो आगे क्या बोल रहे हैं, find the power used by the person. तो इसको यहाँ पे यहाँ तक जाने में जो पावर लगेगी वो बतानी है कि तो जो पावर होती है वो क्या होता है, work done by the work done divided by time. तो इसको यहाँ से जाने में यहाँ तक कितना वर्क करना पड़ा होगा, वर्क मतलब फोर्स इनटू डिस्प्लेसमेंट। तो एम जी नीचे ग्रेविटेशन फोर्स लग रही होगी और ये ऊपर जा रहा है, तो एम जी एच क्या वर्क डन हो जाएगा, बिल्कुल। तो वर्क डन कितना हो जाएगा, M G H divided by T, ठीक है। तो पावर कितनी आ गई, मास कितना दिया हुआ है इसका, 100 के जी, और जी की वैल्यू हम क्या ले लेंगे यहाँ पर 10, ठीक है, इंटू एच, जी की वैल्यू 10 यहाँ पर लेनी है, दिया हुआ भी है, ठीक है। एच कितनी, 5 मीटर, कितने सेकंड्स में चल जाता है? टेन सेकंड्स में। टेन से टेन कट हो गया तो पावर कितनी आ गई? 500 वॉट. पावर कितनी आ गई हमारे पास? 500 वॉट. ठीक है, इजी था, बहुत इजी था। ठीक है, फर्स्ट ऑप्शन हमारा यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा, देख लेते हैं 500 वॉट फर्स्ट ऑप्शन हमारा यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा। ठीक है, तो ये थे हमारे 2020-21 के PYQs Rajasthan NTSE paper के। ठीक है, तो ऐसे हमने सीरीज चालू करी है, तो ऐसे हम और भी स्टेट्स के लिए PYQs लाते रहेंगे। आप हाँ वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को शेयर करें। Thank you so much.